जिधर भी देखो, हवस के जलाद बैठे हैं, संभाल कर रखो अपनी फूल सी बेटियों को, क्योंकि देश चलाने वाले बेवलाद बैठे हैं, बेवलाद महिला शुरक्षा बेतु की बाते हैं, महिला शुरक्षा बेतु की बाते लगी आपको, बेतियों की सुरक्षा आपको बेतु की बाते लगती हैं, अधिक जिनका शब्द निकलवाएं आप, पहले कारवाई से बेतु का शब्द निकलवाएं, आपको शरमानी चाहिए, आपके घर में बेटिया नहीं है क्या, आपकी कोई बेटी रही है क्या, आपकी किसी के बेटे बाप नहीं है क्या, आपकी किसी के भाई नहीं है क्या, शरम आनी चाहिए, दूब कर मर जारा चाहिए आप लोगों को. कुल दीप कुमार सेंगर बीजेपी का बिठाए पहला उधारण दूसरा उधारण आतिफा आज साल की मासूम बच्छी कट्वा जम्मु का केस इसमें भी आरोपी बीजेपी के नेता पाए जाते हैं शाहजानपुर रूरू रूपी का केस जिनमें आनंद स्वामी एक बेटी को ब्लैक मेल करना था विवफ्पर होकर उससे मालिश करना था कोर है वो आदमी वो है पूल वो घ्रे है राज्यमंत्री बीजेपी कि सरकार का NCRB की रिपोर्ट के मुताबिक हर तीम मिनट के अंदर देश के किसी ना किसी राज्य में किसी शहर में किसी ना किसी गाओं में बस्ती में हर तीम मिनट में कोई ना कोई बच्ची महिला बुजुर्ग रेट का शिकार होती है लेकिन दुर्भागे वंश स्थिती ये है कि ना तो देश की महिला बाल विकास मंत्री के पास अपराधियों के खिलाफ कारेवाई करने का समय है ना पीडिता के परिवार से मिलने का समय है लेकिन उनके पास लाल किले में गीता प्रेणा मोहपसव के अंदर फोटो खिचवाने का समय है उसी कड़ी में देश के प्रधानमंत्री जी के भी पास बड़े बड़े ने स्पोट्स परसन हो या भी नेता हो उनके साथ फोटो खिचाने का समय है उनकी शादियां अटेंट करने का समय है लेकिन देश की बेटियों पर हो रहे अथ्याचार उनकी सुरक्षा, उनकी जिम्मेदारियों को लेकर देश के प्रधान मंत्री के पास टाइम नहीं है उसी प्रकार देश के ग्रह मंत्री जो कि बीजेपी के रास्रियाध्यक्ष भी है श्रियमित साहजी उनके पास अंधेरी काली रात में सरकार बनाने का पूरा समय है उनके पास विधायक खरीदने का समय है लेकिन देश की बेटियों की सुरक्षा सुनिश्चित हो देश के सुरक्षा सुनिश्चित हो इसके लिए देश के सुरक्षा ग्रह मंत्री ते पास समय नहीं है ऐसे में ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा द्यक जी कि जिदर भी देखो हवस के जलाद बैठे हैं संभाल कर रखो अपनी फूल सी बेटियों को क्योंकि देश चलाने वाले बेवलाद बैठे हैं बेवलाद बैठे हैं बिल्कुल चिंता नहीं है आज देश में महिला सुरक्षा पे तो महिला सुरक्षा बेतु की बाते हैं महिरा शुरक्षा बेतु की बाते लगी आपको बेटियों की सुरक्षा आपको बेतु की बाते लगती है अधिक जिनका शब्द निकलवाए आप पहले कारवाई से बेतु का शब्द निकलवाए आपको शरमानी चाहिए केंद्रे में आप बेटियों के साथ ऐसी हरकते हो रह आपके घर में बेटिया नहीं है क्या, आपकी कोई बेटी नहीं है क्या, आपकी किसी के बेटे बाप नहीं है क्या, आपकी का आपकी किसी के भाई नहीं है क्या, शरम आनी चाहिए, दूपकर मर जाना चाहिए आप लोगों को. अदेख जी मैं दुबारा इस बात को दराऊंगी, जिदर भी देखो, हवस के जल्लाद बैठे हैं, संभाल कर रखो अपनी फूल सी बेच्रियों को, क्योंकि देश चलाने वाले बेउलाद बैचे हैं, बेउलाद बैठे हैं, अदेख जी आए दिन, चाहे छोटी बच्ची, चाहे सब्ताइस साल की डॉक्टर हो, चाहे छपन साल की बुजूर महिला हो, हर कोई हवस का सिकार बन रहे हर कोई रेप का शिकार बन रहे। लेकिन स्यासत में बैठें सियासदानों को कोई वरक ही नहीं पढ़ता? कोई फूल सी बच्ची को नौच ले कोई युवा बेटी को जिंदा जला दे कोई बुजर्ग महिला को नौच डाले लेकिन इन सियासत डालों को फरक नहीं पड़ ऐसे में सवाल उठता है कि देश जा के सौर रहा है देश की ये 50 फीसदी जो आबादी है इसको सौरक्षा मिलेगी कैसे ये बड़ा सवाल है और अध्यक जी देश की इन बेटीयों को देश की इन महिलाओ को देश की इस आदी आबादी को सौरक्षा जब मिलेगी जब केंद्र में बैटी हुई सरकार की मानसिकता बेटीयों के सम्मान में हो जब केंदर में बैटीवी सरकार की जो सोच है वो महिलाओ को सम्मान देने की हो लेकिन आज अध्यक जी बड़े ही दुख के साथ कहना बढ़ रहा है कि दुरवाग्या वंश देश की केंदर में ऐसी सरकार बैची है जो आए दिन महिलाओ पर हो रहे हत्याचार और कुकरम में खुद लिप्त पाई जाती है इसके मैं पुखता उधारन पेश करती हूँ आज इन सदन पटल के उपर उन्नाव रेप केस आरोपी कुलदीब कुमार सेंगर बीजेपी का विधायक तहला उधारन दूसरा उधारन आसीफा आज साल की मासूम बच्ची कठुआ जम्मू का क केस इसमें भी आरोपी बीजेपी के नेता पाए जाते हैं शाहजानपूर रूपी का केस चिनमयानंद स्वामी एक बेटी को ब्लैक मेल करना था निवस्र होकर उससे मालिश कराता था कौन है वो आदमी वो है पूर्व ग्रह राज्य मंत्री बीजेपी की सरकार का और स्वे स्वेम बहुत दुख बहुत दुख के साथ कहना चाती हूं स्वेम देश के प्रधान मंत्री पाए गए बेटियों की सुरक्षा जो है जासूसी कराती हुए स्वेम इस देश का ग्रह मंत्री नामजद तर्विपार रह चुका है यह मैं नहीं कह रही यह मेरे देश का कानू देश की आदी आबादी आज बाहर निकलते हुए यह सोचती है कि मैं वापस आउंगी या नहीं आउंगी आज हमारे माबाप हमारे भाई बहन हमारे रिष्टेदार जब मेरी जैसी बेचियां अपने काम पर पढ़ने के लिए लिखने के लिए जाती है तो पता नहीं होता कि किस परस्तिती में वो बेटी वापस आईगी बिलकुल अध्यक जी अध्यक जी बुद्वार 27 नमिंबर की रात को दिल दैलारे वाला घटना हैदराबाद के अंदर हुआ एक 27 वर्ष ये डॉक्टर का स्कूटी खराब होता है और उसको मदद के बहाने चार लोग घिर लेत क्योंकि मैं स्वेंदी एक लड़की हूँ और कभी कभी किचन में खाना बनाने का मौका मिलता है गल्ती से गरम कढ़ाई को छू लेते हैं अध्यक जी तो अगले दो दिन तक उंगली गर्द गल्ती है उस बेटी को जब जलाया गया होगा अध्यक जी हमारी जैसी बेटियो कोई न कोई कारवाई जरूर होनी चाहिए और ऐसे में जब दिल्ली के अंदर एक अनूनाम की लड़की उसके खिलाफ आवाज बुलंद करती है अकेली वो अपनी हिमत जुताकर धरने अब धरना देती है तो वही केंद्र शाशित जो दिल्ली पुलिस है उस बेटी के साथ बरबरदा पूर्व जो है काम करती है उसको मारती है पीती है और जेल में डाल देती है तब ही उसका संग्यान लेती होई दिल्ली महिला आयों की अधिक जाती है और उसकी मदद करती है अधिक जी कहने को बहुत कुछ है लेकिन मैं एक बेटी होने के साथ साथ एक महिला होन संता ने हमारी सरकार को दिया मैं आज गर्व से सीना चौड़ा करकर और अपनी गर्दन को खड़ा करकर ये कह सकती हूं कि मेरी सरकार ने ना सिर्फ महिला सम्मान के लिए काम किया बलकि महिलाओं को सुरक्षित करने में भी बहुत मैतुपूर कदम उन्होंने उठाए है अध सरकार ने महिलाओं की सुरक्षाहे तू धाइ लाध से अधिक सी 2 मिनिट में धाइं लाध से जादा सीची जीवी कैमरे का काम करा ये विश्वों में पहला ऐसा राज्य है जहाँ पर चप्पे चौक चुरहाए गली नुकड के उपर महिला सुरक्षा है तू CCGV कैमरे लगाए गए वही एक दिन के अंदर हिम्मत चाहिए और जजबा चाहिए अर्विंद केश्रिवाल जैसा एक दिन के अंदर पंदरा हजार मार्शल बसों में तैनाद करे गए दिल्ली की बेटियों महिलाओं और बच्चों को सुरक्षा महिया कराने के लिए वही पर दो लाग से जादा स्वीट लाइटे डार्क स्पॉट खतम करने के लिए लगाए जाने का फैसला लिया और बहुत जदी वो लगाए भी जाएंगी दिल्ली महिला आयोग ने पिछले चंद सालों के अंदर कई दश्कों से पैंडिंग पड़े हुए केसिस को तुरंत निप्टाया और पीडित महिलाओं के घर पर पहुचकर उनको सुरक्षा मौया कराई और उनको सहता देकर उनको न्याई दिलाने का काम कराई अगर नियत है तो सब संभव है मन में अगर महिलाओं के लिए सम्मान है तो उनकी सुरक्षा भी सुनिश्चित की जा सकती है उन्हें न्याई भी दिलाया जा सकता है और उनका शशक्ती करण भी किया जा सकता है मैं उम्मीद करूँगी कि देश में आज जो स्तिती है वो स्तिती भविश्य में ना हो इसके लिए आज हर एक बेटी को जागना होगा हर परिवार के सदर से को जागना होगा और उखार कर फैकना होगा ऐसी मानसिक्ता के नेताओं को जो मानसिक्ता वो महिलाओं के विरोध में लखते हैं और जो उनकी मानसिक्ता महिला विरोधी जलकती है आपने मुझे इस अति महत्वपून मुद्दे पर बोलने का मौका दिया बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभर